हाँ को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। हाँ कहने के लिए इंग्लिश में आप यस कह सकते हैं, या कह सकते हैं या श्योर कह सकते हैं। Y E S yes, Y E A H या या S U R E sure. नहीं कहने के लिए आप नो कह सकते हैं। कुछ नहीं कहने के लिए आप नथिंग कह सकते हैं। कुछ के लिए सम कह सकते हैं। सब कुछ के लिए इंग्लिश में आप एवरीथिंग कह सकते हैं। हमेशा के लिए आप फॉर एवर कह सकते हैं। कभी-कभी के लिए आप Sometimes कह सकते हैं। कभी भी को आप कह सकते हैं एट एनी टाइम, यानी कि जैसे आप कहते हैं कि कभी भी आ जाना, तो आप कह सकते हैं you can come any time या you can come at any time. या कभी कभार को आप rarely कह सकते हैं, rarely.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।